आज हमें अठहत्तर साल हो चुके आज़ाद हुए, लेकिन आज भी हम आज़ाद नहीं है। आज भी हमारे देश की लड़कियाँ आज़ाद नहीं है, क्योंकि आज भी हमारे देश की लड़कियाँ बाहर की खुली साँसें नहीं ले सकती। क्योंकि बाहर अगर वे निकलती है, रास्ते पर चलती है तो रास्ते में चलती हुई लड़कियों को अगवा कर लिया जाता है। आज भी हमारे देश में ऐसी हालत है। जैसे अभी केस आया है, कोलकाता का केस आया, आप सभी ने सुना भी होगा और देखा भी होगा कि उस डॉक्टरनी के साथ में क्या क्या हुआ है। आज भी ऐसे कुटर मानसिकता के लोग हैं जिनके दिमाग में बस निगेटिविटी निगेटिविटी फैली है बस। उनके दिमाग में बस शैतानी शैतानी दिमाग है बस उनके पास। आज भी हमारे देश में ऐसे लोग हैं। एक लड़की इतने संघर्ष के बाद में किसी पोजीशन तक जाती है, किसी मुकाम तक जाती है तो वहाँ पर कुटर मानसिकता के लोग जिनकी मानसिकता बहुत ज़्यादा गंदी है, जो हर पल प्रत्येक लड़की के बारे में गलत ही सोचते रहते हैं, वे वहाँ भी उनको नहीं जीने देते। आज भी हमारे देश में ऐसे मानसिकता के लोग हैं जो रेपिस्ट कहलाते हैं, जो ऐसे इंसानों के लिए कड़ी से कड़ी सज़ा नहीं, सीधी मौत होनी चाहिए, सीधी फांसी की सज़ा या बीच चौराहे में खड़ा कर कर गोली से मार देना चाहिए ऐसे लोगों को। क्योंकि जब तक जनता के अंदर या ऐसे गलत लोगों के अंदर सरकार का डर नहीं रहेगा तो तब तक ये ऐसे खुले घूमते रहेंगे। आपने देखा भी होगा भाई, जैसे कोलकाता में केस हुआ है, उस लड़की के साथ में, डॉक्टरनी के साथ में कितनी घिनौनी हरकत की गई है, किस, कितने बुरे तरीके से उसके साथ गलत किया गया है, आपने देखा ही होगा भाई। हमारे देश में कुछ तो ऐसे लोग हैं सिर्फ अपनी बहन बेटियों को अपनी बहन बेटियाँ मानते हैं बस, औरों की बहन बेटियों को बहन बेटियाँ नहीं मानते। ऐसी मानसिकता के लोग हैं आज भी हमारे देश में, इतनी कुटर मानसिकता के लोग हैं। दिल दहलाने वाली घटना हुई है, बहुत ही शर्मनाक घटना हुई है। और इनमें उसमें एक एक का हाथ नहीं है, पता नहीं कितनों का हाथ है, नेताओं तक का। और जो उसके कॉलेज के प्रिंसिपल है, हॉस्पिटल के में है, उनका भी सब हाथ, अफसरों का भी यहाँ तक का हाथ है। अब तुम देखो जो पढ़े लिखे लोग हैं वे भी ऐसी घिनौनी हरकतों को बढ़ावा दे रहे हैं। जो पढ़ाई लिखाई करने के बाद में अफसर की पोजीशन पर गए हैं, प्रिंसिपल बने हैं, वे भी ऐसी ऐसी घटनाओं को बढ़ावा दे रहे हैं। हमारे देश में पढ़ाई लिखाई करने के बाद में यही तो सीख रहे हैं कि अपने देश में गलत चीज़ें कैसी फैलाई जा सके। ज़्यादातर तो लोग ऐसे ही है अपने देश में कि गलत चीज़ों को कैसी फैलाई जाए। पढ़ाई लिखाई करने के बाद में ये सोचते बस में, और कुछ नहीं सोचते। रेपिस्टों के लिए तो सीधी मौत होनी चाहिए, सीधी मौत की सज़ा होनी चाहिए, कोई माफ़ी मुफी कुछ नहीं, सीधी मौत की सज़ा। क्योंकि जब तक डर नहीं रहेगा जनता के ऐसे लोगों के अंदर, तब तक ये कभी रुकने वाला नहीं है। एक डर ही इंसान को सही रास्ते पर लेकर जाता है। हम और अगर कोई लड़का गलत भी है तो उसमें ज़्यादातर उसके माँ बाप का भी हाथ रहता है, ये मेरा मानना है। अगर कोई लड़का या कोई भी लड़का ऐसी घिनौनी हरकत करता है और ऐसी गंदी सोच रखता है तो उसमें कहीं ना कहीं उसके माँ बाप का भी हाथ रहता है, क्योंकि वे अपने लड़के को गैर टाइम अपने घर से जाने देते हैं, आज़ाद बना कर रखते हैं, इधर भी घूम फिरता है, किसी को कुछ भी बोल देता है, लेकिन वे उसको कुछ नहीं बोलते। मेरे याद है जब मैं मतलब मेरा एक दोस्त था, वो मुझे बाहर ले जाने के लिए बोलता था कि शाम को बाहर घूमने चलते हैं और बाहर घूमेंगे और थोड़ी मौज मस्ती कर लेंगे, लेकिन मैं उसको फिर भी रोकता था। मैं उसको बोलता था नहीं, हमें बाहर नहीं जाना चाहिए, अगर कुछ ज़्यादा इमरजेंसी काम है तो चलेंगे, वरना हमें बाहर मौज मस्ती ये अपने घर में कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन वो मेरे से बार बार पूछता था कि ऐसा क्यों, हम बाहर क्यों नहीं। फिर मैं उसको एक ही जवाब दिया था बस कि अगर हम बाहर घूमेंगे, मौज मस्ती करेंगे, तो अगर किसी लड़की को कुछ इमरजेंसी काम है, उसको कहीं जाना है, तो उसके घर वाले उसको वहीं पर रोक लेंगे कि बाहर मत जा, बाहर लड़कों के रूप में शैतान घूम रहे हैं, वे हमें शैतान बना बताते हैं। और ऐसा होता भी है, क्या पता कोई लड़का उस लड़की के साथ में क्या गलत कर ले क्या नहीं। तो मैं कभी भी आठ बजे के बाद में कभी अगर कुछ ज़्यादा इमरजेंसी काम है रात को तो बाहर निकला, वरना मैं कभी अपने घर से बाहर नहीं निकला कभी, जब तक अपनी सोच अपनी मतलब अपनी याद संभाली है। क्यों? क्योंकि हमारी वजह से उन लड़कियों को प्रॉब्लम होती है जो घर से बाहर जा कुछ घर से बाहर जाते हैं, उन्हें कुछ काम है, अपना काम करने के लिए घर से बाहर जाते हैं, उन्हें हमारी वजह से प्रॉब्लम होती है। इसकी इसकी वजह से मैं कभी अपने घर से बाहर नहीं निकला कभी भी। क्यों? क्योंकि हमारी वजह से और और लड़कियों की जो और लड़कियों की आज़ादी है वो रुक जाती है हमारी वजह से। हम लड़कों की भी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है जो हमें भी निभानी चाहिए। हमारे भी कहीं ना कहीं गलत चीज़ों की गलत चीज़ों में योगदान होता है, क्योंकि हम एक, एक मतलब 10-15 साल के बाद में एक बस घूमना फिरना इधर ही ऐसे ही लगा देते हैं। ग्यारह टाइम किधर किधर भी आ जा सकते हैं, किधर भी कुछ भी, हमारी फुली आज़ादी होती है। लेकिन एक लड़की के पर में पाबंदी लगा देते हैं उसके माँ बाप। रीजन हम और कोई नहीं, हम हम लड़के ही उसका कारण होते हैं, क्योंकि हम घर में, घर से बाहर ऐसे घूमते रहते हैं आज़ाद, कुछ कर दिया कभी ये और वो, कुछ भी गलत सलत कर दिया, हम आज़ाद घूमते रहते हैं। लेकिन हमारी वजह से उनकी आज़ादी पर रोक लगती है। इसलिए अगर कुछ ज़्यादा इमरजेंसी काम है तो अपने घर से बाहर निकले, कुछ ज़्यादा ज़रूरी काम है तो अपने घर से बाहर लड़कों को घूमना चाहिए, वरना जाना नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। बाहर मौज मस्ती ये सब अपने घर के अंदर करो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इसकी वजह से। एक मेरी छोटी भतीजी है, उसको मैं बोलता रहता हूँ कि बाहर घूम घूमने जाया करे, किधर भी आज आ जाया करे, चली जाया करे, अकेली जाया करे, तो वो मुझे मना कर देती। मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था कि ये बात नहीं मानती है, कहीं नहीं आ जाती है अकेली, कैसे चली गई आगे लाइफ में। लेकिन जब ये kolkata वाली घटना ऐसी उसने पढ़ी, उसके सामने सामने आई, तो उसने भी एक ही बात कहा कि अंकल जी आप बोल तो देते हो कि तुम अकेली बाहर जाओ, लेकिन मैं अकेली बाहर चली जाऊंगी, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सामने वाले की कैसी सोच है मेरे प्रति, वो मेरे बारे में क्या सोच रहा है, मेरे साथ क्या घटनाएं हो जाए, उसको आप भी नहीं जानते। बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ है उस बात को सुनकर कि एक छोटी सी बच्ची जो ऐसी बात सोच रही है, घर से बाहर निकलने के निकलने पर ऐसी बातें सोच रही है, तो कितना बुरा दृश्य होगा वो जिनके साथ गलत चीज गलत गलत होता है। ऐसे रेपिस्ट को तो सीधी फांसी की सजा हो जानी चाहिए। अगर कोई भी है इसमें, चाहे मैं हूँ या कोई भी गलत काम करता है, कुछ भी गलत कर रहा है, तो उसको तो ऐसे को तो फांसी की सजा ही हो, हो जानी चाहिए। ऐसी जो बेचारी लड़कियां इतनी मेहनत के बाद में किसी मुकाम तक जाती है, बेचारी एक लड़की जो नीट को क्वालिफाई कर कर, नीट को, नीट देखो अपने आप में कितना हार्ड एग्जाम है, नीट को क्वालिफाई कर कर किसी कॉलेज तक जाती है और उस कॉलेज में उसके साथ में इतनी घिनौनी हरकत होती है, तो दिल दहलाने वाली बात है ये, दिल दहल जाता है ऐसी घटनाएं सुनकर, ऐसी घटनाएं देखकर। अगर हमें अपने समाज को साफ सुथरा बनाना है तो ऐसे गलत लोगों को समाज से उखाड़ना फेंकना होगा, ऐसे दे, ऐसे लोगों को देश से उखाड़ फेंकना होगा, तभी हमारा देश उन्नति कर सकता है। हमारे देश की एक बहन बेटियां या लड़के जो भी हमारे देश में बहन बेटियां तभी सुरक्षित रह सकती है जब ऐसे लोगों को हम उखाड़ फेंकेंगे। तो जितना भी हो सके जो वो बहन है उसको इंसाफ मिलना चाहिए और ऐसे लोगों को कड़ी से कड़ी सजाए की बजाय सीधी फांसी की सजा होनी चाहिए या बीच चौराहे पर गोली मार देनी चाहिए सीधी।